दोस्तों अभी के टाइम में बहुत से ऐसे Dog owners हैं जो कि अपने डॉग के hairfall से बहुत ही ज़्यादा परेशान है। खास करके वो Dog owners जो कि एक long coated dog breed own करते हैं, जैसे कि जर्मन शेपर्ड या गोल्डन रिट्रीवर। और जब डॉग के इतने गुच्छे गुच्छे में बाल झड़ रहे हों तब ओनर्स को समझ नहीं आता कि क्या किया जाए जिससे शेडिंग कंट्रोल हो या फिर कम हो जाए। तो आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी टिप्स के बारे में बात करने वाले हैं जिससे आपके डॉग का शेडिंग कंट्रोल होगा और हर जगह आपके घर पे बाल नहीं बिखरे रहेंगे। तो क्या है ये टिप्स और कैसे आप अपने डॉग की शेडिंग कंट्रोल कर सकते हैं, इसे जानने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि डॉग का शेडिंग होता क्यों है। सिंपल भाषा में बताऊं तो हर साल जब वेदर चेंज होता है, चाहे वो ठंड से गर्मी आती है या फिर गर्मी से ठंड आती है, तो डॉग अपने कोट को चेंज करते रहते हैं, जो कि एक नेचुरल प्रोसेस है। कई सारी डॉग ब्रीड्स के साथ ऐसा ही होता है, कुछ स्पेसिफिक डॉग ब्रीड्स को छोड़ के जिनका कोट पूरे साल एक जैसा ही रहता है। तो जब ठंड आने वाली होती है, यूजुअली नवंबर के टाइम में, तो उस टाइम डॉग का कोट जो है काफ़ी डेंस होने लग जाता है। और जब ठंड से गर्मी आती है तब डॉग का अंदर का डेंस कोट जो है वो शेड होता है, जिससे कि उनके बाल खुलते हैं और उस वजह से हमें बहुत ज़्यादा शेडिंग देखने को मिलती है। तो अब हमने जान लिया कि शेडिंग जो है डॉग्स के लिए टोटली नॉर्मल है, इसमें डॉग की कोई गलती नहीं है। लेकिन अब बात करते हैं कि कैसे इस चीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं जिससे कि हर जगह हमारे घर पे बाल ना बिखरे रहे। तो सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है अपने डॉग को रेगुलर ब्रश करना। ब्रशिंग एक ऐसी चीज़ है जिसे बहुत से Dog owners अवॉइड करते हैं because इसमें टाइम काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम होता है। लेकिन ये थोड़ी सी मेहनत जो है अगर आप कर ले तो आपके घर पे बाल ज़्यादा नहीं बिखरे रहेंगे। अब करना क्या है, आप अमेज़न से या फिर किसी भी दूसरे ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल से या फिर किसी वेट से एक डी शेडिंग ब्रश ले लीजिए और रोज़ सुबह उठते ही ये रूटीन बना लो कि दस मिनट तक मैं अपने डॉग के कोट को जो है ब्रश करूंगा, जिससे जो भी उसके लूज हेयर्स है वो सारे ही निकल जाएंगे ऑलमोस्ट। और जब घर पे आपका डॉग रहेगा तो बाल ज़्यादा इधर उधर नहीं बिखरेंगे। अगर आपके डॉग के बाल कुछ ज़्यादा ही झड़ रहे हैं तो आप सुबह शाम कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं दस मिनट। अब एक डॉग ओनर अपने डॉग को सुबह दस मिनट शाम को दस मिनट तो दे ही सकता है यार, इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। डॉग के कोट को जो है अच्छी तरीके से ब्रश करो और आपको पता चल जाएगा कि उसको शेडिंग कितनी हो रही है और दिन में एक बार ब्रश करना है या दो बार ब्रश करना है वो भी पता चल जाएगा। सेकेंड टिप है, अपने डॉग के ऊपर एक्सेसिव अमाउंट ऑफ शैम्पू का यूज़ मत करो। अभी जो है गर्मियों का टाइम चल रहा है और डॉग्स यूजुअली एक दो दिन में नहा ही लेते हैं। मैं बस पानी से नहलाता हूँ, शैम्पू का यूज़ रेगुलर नहीं करता, जिसके पीछे रीज़न ये है कि डॉग के कोट में जो ऑयल्स होते हैं, हर एक डॉग के कोट में ऑयल होता है जो कि हमें दिखता नहीं है लेकिन होता ज़रूर है।
तो जो ऑयल्स होते हैं, जब हम बार बार शैम्पू का यूज़ करते हैं तो डॉग के कोट से वो जो ऑयल है वो बार बार निकलता रहता है निकलता रहता है, जिस वजह से स्किन काफ़ी फ्लेकी और ड्राई हो जाती है और शेडिंग सीज़न के टाइम में काफ़ी ज़्यादा बाल झड़ने लग जाते हैं जब बॉडी से ऑयल ख़त्म हो जाता है, स्किन ड्राई हो जाती है और कई बार अलग अलग जगह पे पैचेस भी बन जाते हैं। तो अवॉइड करो कि आप बार बार जब भी आप अपने डॉग को नहलाओ हर बार शैम्पू का यूज़ ना करो, एक रूटीन बना लो। गर्मियों के टाइम में एक बार अगर आप अपने डॉग को शैम्पू से नहलाते हो हफ्ते में तो वो काफ़ी बेटर रहता है। बाकी अगर आप अपने डॉग को पानी डाल के नहला रहे हो उसमें ऑयल नहीं निकलेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस हाँ, ध्यान रखना आप जो भी यूज़ कर रहे हो सोप, शैम्पू या फिर what ever it is, तो वो ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में यूज़ ना करो ताकि डॉग के बॉडी का ऑयल जो है ना निकले। अब थर्ड टिप, एंड ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अपने डॉग के डाइट का ध्यान रखना। बहुत बार डॉग की डाइट में जो है विटामिन्स की कमी हो जाती है, खासकर उन डॉग्स को जो कि उनके ओनर होम कुक्ड फूड देते हैं। तो कुछ कमी की वजह से जो है डॉग का कोट और भी ज़्यादा शेड करने लगता है, जिसमें वीट एलर्जिक भी शामिल है। कुछ डॉग वीट एलर्जिक होते हैं और अगर वो रोटी खाते हैं तो उनको भी काफ़ी स्किन इश्यूज प्रॉब्लम्स आते हैं, बाल अलग अलग जगह से झड़ने लगते हैं, पैचेस बन जाते हैं। तो उस टाइम जो है आप अपने डॉग के डाइट को थोड़ा सा इम्प्रूव करिए, उसके डाइट में मल्टीविटामिन्स ऐड कीजिए, आप फ़िश ऑयल ऐड कर सकते हैं जो कि उसके कोट को काफ़ी अच्छा और हेल्दी बना के रखता है। तो जो भी है अपने डॉग को एक अच्छा खासा डाइट दो जिससे कि उसका कोट जो है काफ़ी हेल्दी रहे, अच्छा रहे और फालतू में जो है उसके बाल ना झड़े। बाकी दो चीज़ें जो है, फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट, वो डॉग की शेडिंग के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। मेन दो यही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो I hope इस वीडियो में जो तीन चीज़ें हमने डिस्कस की है आप उन टिप्स को इम्प्लीमेंट करेंगे। और डॉग्स के लिए शेडिंग जो है नेचुरली है और इस चीज़ में जो है हम कुछ दवाई देके या फिर कुछ <laughs> मेडिकेशंस देके उसको क्योर नहीं कर सकते, ये एक नेचुरल चीज़ है। तो एक्सेप्टेंस की ज़रूरत है, डॉग रखा है तो इस फेज़ से भी गुजरना पड़ेगा, शेडिंग वाले फेज़ से, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर देके शेडिंग को जो है काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope ये काफ़ी हेल्प करेगा आप सभी डॉग ओनर्स को। बाकी अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना और कमेंट्स में अपने थॉट्स ज़रूर शेयर करना। मेरा नाम है आदित्य, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।